बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए इजिप्ट की सबसे फ़ेमस डिश लेके आई हूँ, umm ali, जिसे बिल्कुल उसकी क्वीन के नाम पे रखा गया है। इसमें आपके पास पफ पेस्ट्री होती है और उसके ऊपर आप बहुत ही एरोमेटिक मिल्क डाल देते हैं। तो ये बहुत ही आसान रेसिपी है जिसे आप बिल्कुल झटपट बना सकते हैं और जो भी खाएगा इस रेसिपी का फ़ैन हो जाएगा। इतनी ही ये रॉयल डिश है, तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। तो इसके लिए आपने रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस नहीं करना। जी तो यहाँ सबसे पहले आप बेकरी से कोई भी पफ ले लें, क्रोसॉन्ट ले सकते हैं, आप बाकरखानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से इसे हम लाइन कर देंगे पूरी ट्रे में और इसे हम रेडी करके रख देंगे। इसके बाद हम अपने मिल्क की तैयारी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक लीटर से कुछ ज़्यादा दूध लिया है और अच्छे से इसे चार से पाँच मिनट बॉईल कर लिया है। अब इसकी खुशबू के लिए हम शामिल करेंगे चार अदद हरी इलायची और दो अदद दालचीनी के टुकड़े। साथ ही शामिल करेंगे आधा cup condense milk. Condense milk बिल्कुल ये होममेड है, कई रेसिपीज़ में मैं आपको पहले भी इसकी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, आप वहाँ से इसे चेक कर सकते हैं। पाँच मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे, कंडेंस मिल्क मिल्क के साथ अच्छे से यकजान हो जाएगा और मिल्क हमारा थिक हो जाएगा। अब आप यहाँ शुगर टेस्ट कर लें कि आपको कितना मीठा पसंद है। मैंने दो चम्मच चीनी शामिल की है और आधा टीस्पून मैंने यहाँ हरी इलायची का पाउडर शामिल किया है। दो मिनट इसके साथ भी इसे पका लेंगे। अब दालचीनी और हरी इलायची जो साबित थी उसे निकाल लेंगे। अब दो चम्मच वनीला कस्टर्ड मिल्क में शामिल करके इसी मिल्क में शामिल कर देंगे इसे अच्छे से थिक करने के लिए। इससे टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। इसे हमने बाकायदा कस्टर्ड की तरह थिक नहीं करना, बिल्कुल रनी सा रखना है। बस आपने दो से तीन बॉयल दे देने हैं। अब हमारा मिल्क बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। आप अपनी चॉइस का कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। तो फर्स्ट लेयर में यहाँ मैंने कोकोनट शामिल किया है, तिल शामिल किए हैं और किशमिश शामिल की है। इसके बाद मैं थोड़े से पिस्ताचू और कैश्यूज शामिल कर दूँगी और बादाम थोड़े से चॉप किए हुए शामिल करूँगी। अब हमने जो मिल्क तैयार किया है वो हम इसमें शामिल कर देंगे। अच्छे से आप इसे शामिल करें, तमाम पफ पेस्ट्रीज़ अच्छे से इसमें सोक हो जाएं और इसके बाद हम यहाँ एक टेट्रा पैक क्रीम की लेयर लगा देंगे। उसे भी अच्छे से मैं यहाँ स्प्रेड कर दूँगी तमाम पफ्स के ऊपर। और जब ये लेयर हो जाएगी आप दोबारा से क्रश करके थोड़े से दोबारा पफ शामिल कर देंगे। तो यहाँ मैं इस बिल्कुल सेंटर में शामिल कर रही हूँ, आप कोई भी डिज़ाइनिंग यहाँ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने दोबारा से जो आधा कस्टर्ड बचाया हुआ था वो भी दोबारा से इसके ऊपर पोर कर दूँगी। और अब हम एक और लेयर शामिल करेंगे ड्राई फ्रूट्स की।
तो अब यहाँ मैंने स्लाइसेस में कटे हुए कोकोनट शामिल किए हैं, किशमिश शामिल की है, ड्राई फ्रूट्स, पिस्ताचू, कैश्यूज़ और आलमंड शामिल किए हैं। थोड़े से तिल हम यहाँ शामिल कर देंगे, तिल से इसका बहुत ही अच्छा लुक आ जाता है और साथ ही हम यहाँ ब्लैक किशमिश भी शामिल कर देंगे, इससे भी इसकी लुक बहुत ही इन्हेंस हो जाती है। कोई भी चॉइस का आपकी ड्राई फ्रूट हो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं। अब आप इसे फ्रिज में रख के ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं या यहाँ आप मेरी तरह इसे 10 से 15 मिनट बेक कर दें, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा और ऊपर से बहुत ही क्रिस्प सा टेक्सचर भी आ जाएगा। तो आपकी मर्ज़ी है, आप सर्व करें इसे हॉट या कोल्ड। तो अब मैंने यहाँ बेक कर लिया है 10 से 15 मिनट के लिए। आप देखें बहुत अच्छी सी इसकी लुक आ गई है, ड्राई फ्रूट अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। तो यहाँ हमारे पास अरब के डेजर्ट क्वीन यानी Umm Ali बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। आप बिल्कुल इसे सर्व कर दें, थोड़ा सा इसका मिल्क कस्टर्ड इसके ऊपर पोर कर दें। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। अपनी दावतों में ट्राई करें, घर के लिए बनाएं। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से चैनल को आप subscribe कर लें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें, अपना बहुत ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।